So hey guys, this is Shyam and you watching technical Shyam YouTube channel. So दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सबसे बेस्ट बोर्ड आपके लिए कौन सा हो सकता है उसके बारे में बताने वाला हूँ। ओके, क्योंकि ये क्वेश्चन मुझसे कमेंट बॉक्स में भी और साथ ही साथ कॉल करके भी पूछा जाता है। और वीडियो को एंड तक देखते रहना, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको एक सबसे अच्छा बोर्ड दिखाऊंगा, वो आपके लिए सबसे अच्छा बोर्ड होगा अगर आपको बेस बहुत अच्छा चाहिए तो। ठीक है, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको कुछ बोर्ड यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे बोर्ड होते हैं, बाकी कैमरे में इतने ही बोर्ड आ रहे थे, इस वजह से मैंने ये बोर्ड यहाँ पे रखे हैं। ये टावर के लिए होता है, टावर में ऐसा ही एक और सेम आता है दूसरी आईसी में। तो सारी चीज़ें आपके स्पीकर के वाटेज के ऊपर डिपेंड करती है, जैसा आप स्पीकर लगाएंगे उसी के हिसाब को अपना Amplifier Board चूज़ करना पड़ेगा। ये नहीं होता कि आपको ट्रांजिस्टर यूज़ करना है या आईसी यूज़ करना है, ये आपके अकॉर्डिंग है। ठीक है, बाकी आउटपुट जो है सेम आता है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए ये विदाउट पावर सप्लाई वाला बोर्ड है जिसमें कुछ भी नहीं है, इसमें सारी चीज़ें आपको अलग-अलग से लगानी पड़ेगी। और ये जो बोर्ड है इसमें सारी चीज़ें हैं, मतलब इसमें जस्ट ट्रांसफार्मर, ब्लूटूथ पैनल आपको लगाना है और अपने स्पीकर लगाने हैं, बोर्ड चलने लायक हो जाएगा। उसके बाद सेम ये बोर्ड भी वैसा ही है, जैसे आपको ट्रांसफार्मर और अपना ब्लूटूथ और स्पीकर लगाना है, ये भी बोर्ड रेडी टू यूज़ हो जाएगा। और इसके अंदर आपको बेस ट्रेबल लगाना और अपना ब्लूटूथ पैनल लगाना है, उसके बाद भी ये बोर्ड जो है रेडी टू यूज़ हो जाएगा। बट इन सब में से कौन सा बोर्ड लेना चाहिए? देखिए मेरी रिकमेंडेशन के हिसाब से आपको कोई ऐसा बोर्ड लेना चाहिए जिसके अंदर कोई सा भी सेक्शन ना हो, ओनली ड्राइवर सेक्शन हो। जैसे कि ये बोर्ड है, इसके अंदर पावर सप्लाई सेक्शन नहीं है, ना ही बेस ट्रेबल सेक्शन है, कुछ भी नहीं है। इसमें आपको अलग से सारी चीज़ें लगानी पड़ेगी और अलग से सारी चीज़ें लगाने पर क्या होगा, ये बोर्ड बहुत अच्छा आउटपुट देगा। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं ये बोर्ड दिखाऊँ आपको, इसके अंदर सारी चीज़ें हैं लेकिन सब में कंजूसी है, क्योंकि इनको सस्ता बोर्ड बनाना होता है इसलिए ये कंजूसी करते हैं। देखिए पावर सप्लाई सेक्शन में दो ही कैपेसिटर रहते हैं, डुअल सप्लाई की वजह से ये दो कैपेसिटर देते हैं। ठीक है, जिसके अंदर आपको एम्पियर अच्छा नहीं मिलेगा, आप ट्रांसफार्मर लगाएंगे इसके अंदर अच्छा एम्पियर स्टोर नहीं होगा, और जब बेस बनता है तो Amplifier Board को ज़्यादा से ज़्यादा एम्पियर की ज़रूरत पड़ती है, जो कि इन कैपेसिटर से लेकर के वो स्पीकर या बूफर में ट्रांसफ़र करता है। बट जब यहाँ पे कैपेसिटर ही अच्छे नहीं होंगे या कम होंगे तो कहाँ एम्पियर बनेगा। इसीलिए जब आप बोर्ड ले रहे हैं तो कोई ऐसा बोर्ड लीजिए जिसके अंदर सप्लाई सेक्शन ना हो। सप्लाई सेक्शन आप खुद बनाइए जिसके अंदर छः कैपेसिटर का आप यूज़ कर सकते हैं बोर्ड के अकॉर्डिंग। देखिए ये बोर्ड के अंदर 50 वोल्ट से ज़्यादा सप्लाई नहीं जा सकती, ठीक है। और जो छोटे वाले जो इसके अंदर बी डी एक सौ उनतालीस ट्रांजिस्टर, उनके अंदर 80 वोल्ट से ज़्यादा जो करंट जाएगा तो ये बोर्ड ख़राब हो जाएंगे, ठीक है। तो 50 वोल्ट तक का आप कोई सा भी कैपेसिटर ले लीजिए, 80 वोल्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। छः कैपेसिटर को आप पैरेलल में कनेक्ट कीजिए, वो एम्पियर काफ़ी अच्छा बन जाएगा, क्योंकि कैपेसिटर को जो हम पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो उसका एम्पियर बढ़ता है, वोल्टेज सेम रहता है, ठीक है। तो बहुत अच्छा उसके अंदर एम्पियर बनेगा और जितना अच्छा एम्पियर बनेगा उतना अच्छा जो है आपका Amplifier का पंच आएगा, स्पीकर का पंच आएगा, ठीक है। तो ऐसे बोर्ड आप ले सकते हैं, ठीक है। ऐसे बोर्ड जो होते हैं मतलब जिनको कुछ नहीं करना, बस बोर्ड लेना है और अपना चलाना है, तो उनके लिए ये बोर्ड है। उनके लिए भी एक सजेशन है, आप एक काम करिएगा, इनके अंदर ऐसे आप दो कैपेसिटर और ले लीजिएगा, ठीक है, मार्केट में ही, और पैरेलल में कनेक्ट कर दीजिएगा यहाँ पे पैरेलल में, ठीक है, प्लस के साथ प्लस, माइनस के साथ माइनस, प्लस के साथ प्लस और माइनस के साथ माइनस, ठीक है। माइनस प्लस क्या होता है, ये देखिए, ये इसका माइनस का हिस्सा है और जहाँ कुछ भी नहीं होता वहाँ प्लस होता है, ठीक है। तो ऐसे कनेक्शन करने से क्या होगा, ये दो की जगह चार कैपेसिटर हो जाएंगे और बेस आपको अच्छा मिलने लगेगा। ठीक है, इसके अंदर आप कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते, इसमें जो भी चीज़ लगी हुई है बस वही चीज़ आपको चलानी पड़ेगी। लेकिन इसके अंदर आप बहुत सारी चीज़ें चेंजेस कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, बट ये जो बोर्ड है वो महंगा हो जाएगा जब आप इसके अंदर और भी चीज़ें लगाएंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ज़्यादातर टावरों में ये बोर्ड यूज़ किया जाता है बहत्तर चौरानवे, क्योंकि इसकी साउंड क्वालिटी अच्छी होती है। लेकिन अगर थोड़ी सी भी कोई भी दिक्कत होती है तो ये बोर्ड ख़राब हो जाता है, ऐसे जल जाती है। तो आप ऐसे बोर्ड ले सकते हैं, आप इसके अंदर अच्छा बेस ट्रेबल लगा करके इसके अंदर से भी अच्छी साउंड क्वालिटी ले सकते हैं, या फिर इसके अंदर दो जो कैपेसिटर लगे हुए हैं इनकी जगह दो और लगा सकते हैं। ये आपके पास ऑप्शन होते हैं अगर आपको अच्छा साउंड चाहिए तो, ठीक है। उसके बाद सेम इसके अंदर भी वही कर सकते हैं, कैपेसिटर आप लगा सकते हैं, बस आपको देखना पड़ेगा कहाँ लगाना है, ठीक है। इन दोनों के साथ ही पैरेलल में कनेक्ट होंगे, लेकिन आप स्टोर कहाँ करेंगे, कैपेसिटर को रखेंगे कहाँ, वो आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे आप किसी भी Amplifier के अंदर थोड़ा अच्छा बेस बना सकते हैं, बट सजेशन यही होगा कि आप ऐसे बोर्ड लीजिए, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि पूरे कंप्लीट बोर्ड की, जिसके अंदर आपको बहुत अच्छा बेस मिले, क्योंकि उसके अंदर तीन तीन बेस आपको मिलेंगे और साथ ही साथ एक के अंदर बहुत ज़्यादा बेस मिलेगा जिसमें ओनली बेस होगा और वो टावरों के लिए स्पेशल बनाया गया है। मैंने अपनी काफ़ी वीडियो में उसे दिखाया, दो से तीन वीडियो में मैंने उसे दिखाया हुआ है। तो लास्ट इस वीडियो में भी मैं उसको दिखा देता हूँ। अगर आपको कुछ नहीं करना, आपको कुछ नहीं आता और आपको बहुत अच्छा साउंड चाहिए, तो साउंड के लिए आपको एक सबसे पहले स्पीकर और उसका बॉक्स बनवाना पड़ेगा अच्छा सा, तभी जा कर के आपको अच्छा साउंड भी मिलेगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना। तो चलिए मैं आपको वो बोर्ड दिखा देता हूँ जिस बोर्ड के लिए आप वेट कर रहे थे। देखिए ये जो बोर्ड है पहले कुछ सी और कंडीशन में आता था, अभी किसी और कंडीशन में आ रहा है। मैं आपको बताऊँगा कैसे कंडीशन चेंज हुई है इसकी, ठीक है। तो आपने जो पहले बोर्ड मेरे पास ये वाला देखा होगा, उसके अंदर छोटे वाले ट्रांजिस्टर यूज़ किए जाते थे जो अभी नए आए हुए हैं, बट अभी इसको मॉडिफाई करके बड़े वाले ट्रांजिस्टर में कन्वर्ट कर दिया गया है। आप देख सकते हैं इसके अंदर तोशिबा बावन सौ और उन्नीस तिरालीस के ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं टू एस सी सीरीज़ के, ठीक है। तो ये बोर्ड जो है पहले से थोड़ा मतलब साइज़ में इसको यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें बड़े वाले ट्रांजिस्टर लगे तो थोड़ा सा साइज़ इंक्रीज़ हुआ होगा मे बी, क्योंकि ये बिल्कुल भी स्पेस नहीं है आप ट्रांजिस्टर के बीच में, पहले स्पेस था तो मे बी साइज़ इंक्रीज़ हुआ हो। ओके, उसके बाद सबसे अच्छा बोर्ड मुझे ये लगा है क्योंकि इसके अंदर आपको देखिए कैपेसिटर भी कैल्ट्रॉन के हैं, सेम वही है दोस्तों, यहाँ पे भी दो ही यूज़ किए गए हैं। अगर आपको और भी तगड़ा साउंड चाहिए तो चार यूज़ करने पड़ेंगे। बाकी इसके अंदर देखिए तीन चैनल है, जिसमें कि एक सब वूफर का आपका, जिसके अंदर ओनली बेस मिलेगा। आप आवाज़ को कम करके भी इसके सब वूफर के बेस को बढ़ा सकते हैं, ठीक है, अगर आपको बहुत ज़्यादा बेस से प्यार है तो। और साथ ही साथ एक में आपका ओनली बेस आएगा और बाकी के जो दो चैनल हैं जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, दो चैनल ये रहे हैं, ये सब वूफर का चैनल है आपका। यहाँ पे आपको बेस भी और आवाज़ भी मिलेगा, मतलब तीन गुना बेस हो जाएगा आपका और दो गुना आपकी आवाज़ हो जाएगी, ठीक है। 300 वाट का बोर्ड है, वैसे तो एक पेयर 150 वाट आउटपुट देता है, बट फिर भी हम इसे 100 वाट मान के चलें, ठीक है। तो आपका 300 वाट आउटपुट देगा। 100-100 वाट के तीन स्पीकर, बूफर, सब बूफर जो आप लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। दोनों चैनल में आपको स्पीकर या बूफर के साथ एक ट्विटर लगाना ज़रूरी होगा, उससे जो है आपकी साउंड की क्वालिटी और भी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो ये बोर्ड सबसे ज़्यादा बेस्ट है मेरे पास, ये बोर्ड ज़्यादा सेलिंग होने वाला बोर्ड है, ठीक है, और बहुत अच्छा रिव्यू इस बोर्ड का आ रहा है, ठीक है। मार्केट में आपको इस बोर्ड के साथ फ़ैन नहीं मिलेगा, लेकिन मेरे से आप परचेज़ करते हो तो मैं इस बोर्ड के साथ फ़ैन भी देता हूँ, जिससे कि इसकी जो भी हीटिंग इशू है वो भी निकल जाए, ठीक है। तो I hope आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप लोगों को एक अपडेट और देना था मुझे दोस्तों, बहुत ही जल्दी चैनल के ऊपर आपको बहुत सस्ते सस्ते बोर्ड मिलने वाले हैं। यही सारे बोर्ड अभी कुछ टाइम और लगेगा, लेकिन कुछ दिन बाद आपको अपडेट मिल जाएगा कि जो प्राइस होने वाले हैं वो बोर्ड्स के क्या होने वाले हैं। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही था। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।